गुरुदेव और मागायत्री के जड़नों में कोटी-कोटी इनमन करते हुए गुरुदेव को साक्षी मानते हुए पिशली बार हमने जाना था कि गायत्री की पंच कोशी साथना करने के बाद साधक की दशों इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर लीता है पाचों बंदनों से मुक्त हो जाता है और दस महाशक्तियों पर विजय प्राप्त कर लेता है अब हम जानेंगे गायत्री महाशक्ती का अवतरण साधक में जब होता है तो साधक को ध्यान में किस तरह क्या भास होते हैं गायत्री के पंचमखी चित्रों एवं पंचमखी प्रतिमाओं का प्रचलन इसी प्रयोजन के लिए होता है इस महामंत्र की साधना का सहारा लेने वाले को ये विरित होता रहे कि हमें आगे चल कर क्या करना है जब, ध्यान, इस्त्रोत, पाठ, पूजन, हवन ये आरंभिक क्रिया कृत्य हैं इनसे शरीर की शुद्धी और मन की एकागरता का प्रारंभिक प्रयोजन पूरा होता है इसे अगली मंजिल कड़ी है उनकी पूर्ति के लिए साधक को जानकारी प्राप्त करनी चाहिए और उस गायत्री पंजम की चित्रन का प्रयोजन ठीक तरह से समझ लिया वैसे गायत्री परंब्रम परमात्मा की विश्व व्यापी महाशक्ती है उसका कोई सरूप नहीं है यदि सरूप का अभास पाना हो तो वह प्रकाश रूप में हो सकता है ज्यान की उप्मा प्रकाश से दी जाती है गायत्री का देवता सवीता है सवीता का अर्थ है सूर्य का प्रकाश पुझ जब गैत्री महाशक्ती का अबतरण साधक में होता है तो साधक को ध्यान में प्रकाश पिन्दु इसमें कई तरह की कई आकरतियां भी रंगों की प्रकाश किर्ड उसको द्रश्टि गोचर होती हैं ये आरंब में हिलती डुलती रहती हैं कभी प्रकत होती हैं और कभी युख्ध होती हैं फर दीरे यह ती golden आकरतियां हल रंगों का निराकरण हो जाता है पहली स्थिती में किवल प्रकाश छोटे आकार का एवं स्वल्प तेज का होता है यनी कम प्रकाश का होता है किन्तु जैसे जैसे आत्मिक प्रगती उर्दगा में होती है बढ़ती जाती है वैसे वैसे प्रकाश का व्रत भी बड़े आकार का हो जाता है अधिक प्रकाष वाला हो जाता है अधिक उल्लास भरादिकता है जैसे प्राता काल के उक्ते सूरे की गर्भी पाकर कम्ल की कलियां खिल पड़ती है वैसे ही अंतरात्मा इस प्रकाष अनभूती को देखकर ब्रह्मानंद का पर्मानंद का सच्चिदानंद का अनुभाव करता है जिस प्रकार चकुर रात भर चन्रमा को देखता रहता है वैसी ही साधक की ये एक्षा होती है कि इस प्रकाश को ही देखकर आनंद बिहूर होता रहे कई बार ऐसी भावना भी उठती है कि जिस प्रकार दीपक पर पतंग अपना प्राण हों देता है अपनी तुछ सत्ता को प्रकाश की महत्ता में विलीन होने का उपकरम करता है वैसे ही मैं भी अपने अहम को इस प्रकाश रूप ब्रह्म में लीन कर दूँ ये निराकार ब्रह्म के ध्यान की थोड़ी सी चाकी है अनभूती की द्रश्टी से साधक को ऐसा भान होता है मानो उसे ब्रह्म ज्यान की तत्वे दर्शन के अनभूती हो रही हो ज्यान के साराश का जो निशकर्ष है उतकर्ष आदर्ष वादी क्रिया कलाप से जीवन को उत् मेरी भीतर जाग रही है जाग ही नहीं रही ऐसी प्रेणाय और आकांग्शाय बलकि एक संकल्प का निश्य का अवस्था का तत्य का रूप धारण कर रही है प्रकाश की अनभूती का यही चिन है मायमोह और स्वार्थ संकीनता का अज्यान तिरोहित होनी से मनुष्य विशाल द्रस्टी कोन से सोचता है और महान आत्माओं जैसे साहस्पून गतिविधियां अपनाता है उसे लोभी और स्वार्थी मोहगरस्त माया बद्धि लोगों की तरह परमार्थ पत में साहस्पून कदम बढ़ाते हुए ना तो जिजक लगती है और ना संकोच होता है जो उचित है उसे करने के लिए अपनाने के लिए निर्भीकता पूर्वक साहस भरे कदम उठाता हुआ श्रेपत पर अग्रसर होने के लिए दृत कती से बढ़ चलता है ये तो गायतरी रुपी पर ब्रह्म सत्ता के उचिस्तरिय ज्यान एवं ध्यान का सुरूप हुआ जब आप उचिस्तरिय ध्यान करेंगे तब आपको ऐसी अनभूती होगी प्रारम्विक इस्तिती में ऐसी उचिस्तरिय अनभूतिया संभव नहीं है उस दशा में प्रारंबिक क्रम ही अपनाना पड़ेगा जब पूजन, ध्यान, इस्तवन, हवन जैसे शरीर साध्य के लिए कला भी प्रयोग में आते हैं तब चित का अवलंबन ग्रहन की ये बिना काम नहीं चल सकता प्रारंबिक उपासना साकार माध्यम से ही संभव है निराकार का इसतर काफी उची उचानी पर आता है उस स्थिती में भी प्रतिमा का विरोध या परित्या करने की आवशक्ता नहीं पड़ती यानि मा गायत्री के प्रतिमा का तब भी आश्रय लिया जा सकता है बल्कि उसे नित्य कर्म में समलित रखकर भी संचित संसकार को बनाय रखना पड़ता है इमारत की नीव में पड़े हुए कंकर पत्थर दर्ष्टी से उजल हो जाते हैं फिर भी उनका उपहास उड़ाने परित्या करने या निकाल कर फेकने की अवशक्ता नहीं पड़ती बल्कि उसे नित्य कर्म में समलित रखकर संचित संसकार को बनाय रखना पड़ता है इमारत की नीव में कंकर पत्थर भरे जाते हैं नीव जम जाने पर तरह तरह की डिजाइन की इमारतें उस पर खड़ी होती है बल्कि ये मानना पड़ता है कि उस विशाल बहमूल ये इमारत का आधार नीव में भरे हुए वो कंकर पत्थर ही है साकार उपासना की आध्यात्मिक प्रगती भी नीव भरना कहा जा सकता है आरंभ इस्तिती में उसकी अनिवारे आवशक्ता ही माने गई है अध्यात्म का आरंभ चिर अतीत से प्रतिमा पूजन के सहारी ही हुआ है और आगे बढ़ता चला गया है गायत्री महाशक्ती की आकरती का निर्धारन भी इसी संदर्भ में हुआ है अन्य देव प्रतिमाओं की तरह उनका विग्रह भी आधिकाल से ही ध्यान एवं पूजन में प्रिक्त होता रहा है सगी माता मानने के लिए मा गयत्री को भी वैसे ही हाथ पैर वाली होना चाहिए जैसा की साधक होता है इसलिए ध्यान एवं पूजन में सदा से दो भुजावाली और एक मुखवाली पुस्तक एवं कमंडल धारन करने वाली हंसवानी गायत्री माता का प्रियोग होता रहा है किन्तु कई स्थानों में पंचुम की प्रतिमा एवं चित्र भी देखे जाते हैं इनका ध्यान पूजन भले ही उप्युक्त ना हो पर उसमें एक महत्वपूर्ण शिक्छन या संदेश छुपा हुआ है हमें उसी को देखना समझना चाहिए साधना का अर्थ एक नियत पूजय स्थान में बैठकर अमुक्रिय कलापूरा कर लेना मात्र ही नहीं है वरन समस्त जीवन को साधना में बनाकर अपने गुण कर्म सभाव को इतना उत्कृष्ट स्थर का बनाना है कि उसमें वे भुभूतियां प्रतेक्ष द्रश्टी साधना का उत्देश शक्ति प्राप्त करना है दस शक्तियां दस सिध्यां जीवन साधना के द्वारा जब प्राप्त की जाने लगी तो समझना चाहिए कि कोई गायत्री उपासक उच्चे साधन पत पर सफलता पूर्वक अग्रसर हो रहा है सिर्फ क्रिया कला भर पूरे कर लेना माला को घुमा लेना ही परयाप्त नहीं है बलकि पूरे जीवन को ही साधना में बनाना पड़ेगा और मागायत्री का फिर अव्तरन हमारे चित्त में हो जाएगा तो अगर आपको इचान करी पसंद आए तो प्लीज लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें इचेनल कुर्ण